हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप सभी। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के नंबर 1 स्टडी चैनल wifistudy पर, पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आप सभी को पता है, डेली 11 बजे आपके लिए खूबसूरत सी क्लास आती है और आज इसकी खूबसूरती और बढ़ने वाली है because of आज हम करने वाले हैं करनी की शुरुआत। अभी तक हमने इंडाइसेस की ताकत के बारे में जाना, यानी कि पावर को पावर की तरह समझा। हमने उसके दो टेस्ट लिए 6:30 बजे, जो कि डेली चलता है। आज हम पढ़ेंगे इंडाइसेस नहीं surds पढ़ने वाले हैं, करनी पढ़ने वाले हैं, जहां पर किसी भी संख्या का हम nth root के बारे में जानेंगे। फिर करनी के अंदर बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे कि आप ये जानते होंगे कि परिमेयकरण करना किसी भी अपरिमेय संख्या का, परिमेय संख्या अपरिमेय संख्या में क्या फर्क है, इन सभी चीजों के बारे में विस्तृत चर्चा आज की क्लास में हम करने वाले हैं। आप सभी से यही दरख्वास्त है कि वीडियो को आप कर दीजिए शेयर अपने अपने दोस्तों तक, अपने अपने प्यारे भाइयों तक। ठीक है मेरे दोस्तों, तो चलिएगा शुरुआत करते हैं आज के इस खूबसूरत से सेशन की। आपको पता है मेरे maths का डेली टाइम टेबल यही रहने वाला है। आपको निश्चित तौर पर पता होगा कि 11 बजे मैं आपको टारगेट the math पढ़ा रहा हूं। टॉपिक surds और इंडाइसिस चल रहा है, डेली यहाँ थ्योरी कवर की जाती है। 12:30 बजे हमारा स्पेशली फॉर ग्रुप डी चलता है, जो क्रैक the math होता है। 5 बजे मेरा फाउंडेशन बैच है, जहां पर हम डिटेल में पढ़ रहे हैं एसएससी कैटेगरी में फॉर ऑल एग्जाम सारी की सारी चीजें। 6:30 बजे 11 बजे वाली क्लास का टेस्ट होता है और 8 बजे कैच the math, जो कि अभी ntpc की डेट आई है उसके ओरिएंटेड आपका होने वाला है, ग्रुप डी के ओरिएंटेड होने वाला है और एसएससी के ओरिएंटेड होने वाला है। आज से इसमें कुछ नई चीजें आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि रोमन नंबर्स के ऊपर बातें हम करने वाले हैं। हम आगे बात करने वाले हैं अपने संख्यात्मक स्टैटिस्टिक्स के बारे में बात करने वाले हैं, हिस्टोग्राम के हम बात करने वाले हैं, जो कि एसएससी का सेंटर ऑफ अट्रैक्शन रहा, एसएससी और रेलवे का सेंटर ऑफ अट्रैक्शन रहा है पिछले वर्ष में, तो और 2021 में जो भी परीक्षाएं हुई हैं उनमें। तो वीडियो को आप फटाफट से शेयर कर दीजिएगा, बहुत बढ़िया तरीके से फटाफट से वीडियो को शेयर कर दें, जिससे कि सभी विद्यार्थी मेरे साथ कंटिन्यू बेसिस पे पढ़ सकें। सभी एग्जाम्स के लिए क्लासेस चलती हैं, सभी एग्जाम्स जिन भी आप तैयारी कर रहे हैं, ये क्लास सबके लिए जरूरी है। सारा हम टॉपिक कवर करेंगे। साहिल 10 एज ए कोड लगाकर Unacademy पर आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं मैक्सिमम डिस्काउंट लेकर। ये एक रेफरल कोड है जिसे आप लगाएंगे Unacademy पर। प्राइस बढ़ने वाली है, अभी आपकी एसएससी की नहीं बढ़ी है, है ना, तो ध्यान रखना इस प्राइस से पहले आपको चीजें, हाइक से पहले आपको चीजें ले लेनी है, जिससे कि आप मिनिमम प्राइस में मेरे साथ जुड़ सकें। रात को 8 बजे ntpc का एक पेपर डेली होगा अब, और ग्रुप डी का एक पेपर डेली होगा, तो रात को 8 बजे मेरे साथ बिल्कुल भी जुड़ना ना भूलें आप लोग, है ना। सीबीटी 2 की भी तैयारी शुरू कर दीजिए अब। क्रैक the math आपके सामने चलता है 12:30, इसको लेते रहिए। और भैया इस क्लास का टेस्ट बड़ा गजब का टेस्ट होता है और डेली आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिल रहा है। अब आप कहते हैं कि सर ऑन टाइम क्यों आना है, क्योंकि पूरा टेस्ट दोगे तो रैंक अच्छी आएगी, छोटा सा तो वैसे ही टेस्ट होता है और डेली का डेली सारी चीजें होती रहती हैं। दूसरी बात, एग्जाम की सबसे बड़ी समस्या ये है कि आप नर्वस हो जाते हो कि टिक टिक जब सिर के ऊपर चलती है ना, तो आप नर्वस फील करते हो खुद को, अरे यार ये क्या हो गया, टाइम ही निकल गया सर, मेरे को तो टाइम ही नहीं मिला। आता होता है सबको, सब कुछ आता है। अगर मैं एक पेपर दे दूं आपको और मैं आपसे कह दूं कि भाई पूरा दिन है सॉल्व करके ले आओ, तो आप कर लाओगे। आप में से मैक्सिमम बच्चे उस पेपर को कर लाएंगे अगर आप पढ़ रहे हो तो। लेकिन मैं कह दूं कि इस पेपर में आपको 30 क्वेश्चन करने हैं लेकिन 10 मिनट है, कर लोगे क्या? नहीं कर लोगे। तो सारा जो प्रॉब्लम है ना वो किसका है? टाइम का है। तो सबसे जरूरी चीज है कि टाइम कैसे आपको मैनेज करना है, उस प्रेशर से कैसे निकलना है। अब हमें पता है कि जब बैट्समैन, बैटिंग तो विराट कोहली जानता है यार, बैटिंग तो सब लोग जानते ही थे अपने इंडियन टीम में। मैं पिछले दशक में बात करूं तो, है ना, 90s में बात करूं तो, 200 में बात, 2000 में बात करूं तो मैं सब जानते थे। लेकिन उनकी दिक्कत थी कि यार शॉर्ट बॉल आती है ना तो वो खेल ही नहीं पाते थे। हमारे इन जो नए नए यंगस्टर्स आ रहे हैं जो कि इंडियन टीम में आ रहे हैं, वो सबसे जरूरी प्रैक्टिस करते हैं शॉर्ट बॉल की, कि यार वो उस बॉल को अच्छे से डिफेंड कर सके, खेल सके, क्योंकि उछाल वाली पिच होती थी। तो यही समस्या है कि जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन निकालना ही आपका काम है। आना सबको खेलना आता है भाई, खेलना कौन है जिसको नहीं आता, सबको खेलना आता है, ठीक है। ये तो डेली Unacademy पर टेस्ट होता है, 6:30 बजे डेली टेस्ट दीजिए। और सुन लीजिएगा, कल 3 बजे हर वीक की तरह जो इस पूरी क्लास में पढ़ा है, कल मेगा टेस्ट है। पता है ना, कल शनिवार है और शनिवार को मेगा टेस्ट होता है। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं तुम्हें चरम पर ले जाने की, टॉप पर ले जाने की, बस आपकी मेहनत की आवश्यकता है। 6:30 बजे तो आज होगा और फिर कल आपके सामने होने ही वाला है मेगा टेस्ट। मैं बता दूंगा सारी चीजें, साथ के साथ mistakes are proof that you are trying. अगर आप गलतियां नहीं कर रहे हो तो आप ट्राई भी नहीं कर रहे हो, और अगर आप गलतियां कर रहे हो तो आप ट्राई कर रहे हो तभी गलतियां हो रही हैं। ये वास्तविकता है और इस वास्तविकता को ना मैं नकार सकता हूं ना तुम नकार सकते हो। अगर किसी चीज में गलतियां हो रही हैं आपसे तो if you are trying, तभी तो आपकी गलतियां हो रही हैं, ठीक है। चलिए, सो बस जीवन में 5 वाक्य आपको कचरे के डिब्बे में डाल देने हैं अगर लाइफ में सफल होना है। लोग क्या कहेंगे, मुझसे नहीं होगा, मेरा मूड नहीं है, मेरी किस्मत खराब है, मेरे पास टाइम नहीं है। ये 5 वाक्य जिंदगी भर आपको परेशान करेंगे और अगर आप इन 5 वाक्यों पर ध्यान नहीं दोगे, धीरे धीरे इंप्रूव डेवलप करिए, मतलब स्किल डेवलप करिए इन 5 वाक्यों को इग्नोर करने की, क्योंकि यही सबसे बड़ी समस्या है। आप देख लीजिए कि आपकी जो भी प्रॉब्लम है ना वो इन 5 वाक्यों से निकल कर आ रही है। इसके अलावा कोई प्रॉब्लम हो तो मेरे को अभी कह दो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर मैं पढ़ाई की बात करूं तो। बस ये 5 वाक्य आपको कचरे के डिब्बे में डाल देने हैं। और कल शनिवार है तो स्पेशल क्लास फेस्टिवल होता ही है, आपको पता है। तो कल शनिवार को स्पेशल क्लास फेस्टिवल होता है, तो 3 बजे आपका क्या होने वाला है, वीकली मेगा टेस्ट। जो इस क्लास में पढ़ा है 11 बजे वाली क्लास में, उसके पूरे सप्ते का टेस्ट होगा। कितने लोग एक्साइटेड हैं? बहुत बढ़िया टेस्ट होने वाला है। हमने कितना कुछ पढ़ा है यार, हमने surds पढ़ा है, हमने इंडाइसिस पढ़ा है, हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं, हम इसमें बहुत सारी चीजें कंटिन्यूड फ्रैक्शन डालेंगे, बड़ा मजेदार टेस्ट होने वाला है। 3 बजे जुड़ना ना भूलिएगा कल, मतलब आज तो 6:30 बजे है, कल 3 बजे है। 5 बजे मैं क्या कराने वाला हूं, मैंने एक नई सीरीज स्टार्ट करी है, हर शनिवार 5 बजे, हर शनिवार 5 बजे मैं आपको कराऊंगा परसेंटेज। जैसे एक एक टॉपिक ले लूंगा, परसेंटेज के PYQ जो भी किस किस के 19, 20, 21 के, जो लेटेस्ट 2019, 2020 और 2021 में अच्छे क्वेश्चंस आए हैं वो मैं परसेंटेज के कराने वाला हूं। जैसे कि हर टॉपिक लेता जाऊंगा मैं हर वीक, ठीक है। 8 बजे अपना कैच the match चलता ही है, और 10 बजे मैं ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाने वाला हूं, जिसमें ट्रिग्नोमेट्री की जो महत्वपूर्ण चीजें हैं, जैसे कि ट्रिग्नोमेट्री की महत्वपूर्ण चीजें क्या क्या हो सकती हैं, जैसे कि मैं बात करना चाहूं आप लोगों से कि आपकी मैक्सिमम मिनिमम कॉन्सेप्ट, आपके एंगल बेस्ड, ये सारी चीजें मैं यहां कवर करने वाला हूं आप लोगों को। तो काफी इंटरेस्टिंग चीजें आपके लिए रहेंगी। साहिल 10 लगाकर अनलॉक कर लेना, ये स्पेशल क्लास का माहौल है। ये होगा कल 3, 5, 8, 10। वो मेहनत चल रही है भैया मेरी तरफ से, अब तुम में कितना दम है वो तुम दिखाओ, ठीक है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं चीजों को बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी टेंशन के। एक होमवर्क दिया था, let's discuss homework. 2 की पावर 250, 3 की पावर 150, 5 की पावर 100 और 4 की पावर 200। क्या ऑर्डर होगा इसका? पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। क्या करोगे, कैसे निकालोगे ऑर्डर, कैसे फाइंड आउट करोगे ऑर्डर? ठीक है, इनवर्स भी होगा ना, इनवर्स भी करेंगे यार, इनवर्स आ रहा है इसलिए तो लिया है। तो सर कुछ नहीं है, दिमाग लगाना है बस इसमें, मैंने कहा वही लगाना है बस। तो यहां आपको क्या करना होगा, जब बेस अलग अलग हैं तो अब आपके पास क्या चारा बचा, अगर इनको कंपेयर करना चाहते हो और गुरुजी बेस अलग अलग हैं तो कोशिश ये रहती है कि आप इनका हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या ले सकते हो। तो मैं देखता हूं कि 50 ले सकता हूं, यानी कि 2 की पावर 5 की पावर 50, 3 की पावर 3 की पावर 50, 5 की पावर 2 की पावर 50 और 4 की पावर 4 की पावर 50। अब बस जब आपकी पावर बराबर हो जाती है तो अब आपको बेस कंपैरिजन करना है कि जो बड़ा बेस वो आंसर हो गया, यानी कि ये होता है 32, ये होता है 3 का पावर 3 27, ये होता है 25 और ये होता है 256। आई बात समझ में?
सबसे बड़ा 4, उसके बाद 1, उसके बाद 2, उसके बाद 3, 4 1 2 3 आपका राइट आंसर हो जाएगा, 4 1 2 3। ठीक है, चलिए, तो उम्मीद करता हूं यहां तक आपकी स्थिति स्पष्ट हो गई होगी और आपकी रणनीति भी स्पष्ट हो गई होगी कि किस तरह से चीजों को समझना है। ठीक है मेरे दोस्तों, चलिएगा अब हम चलते हैं थोड़ा सा आगे और स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। surds पढ़ना शुरू करते हैं भाई। surds में यार बहुत कुछ है पढ़ने के लिए ना, थोड़ा सा अपने आप को संभालिएगा और प्लीज सामने फोकस रखना। अब है ना, पलक भी नहीं झपकनी चाहिए, ठीक है? क्या नहीं होना चाहिए? पलक भी नहीं झपकनी चाहिए भाइयों की करनी। और मैंने आपको कितनी प्यारी चीज बताई है, अगर किसी भी नंबर है और उसकी मैं अगर nth root निकाल देता हूं, इसका मतलब क्या होता है ये तो बता दो, इसका क्या मतलब होता है? बोले सर इससे साफ साफ आशय यह स्पष्ट है कि, इससे आशय यह स्पष्ट है कि ये जो करनी है ये ए का nth root है, यानी कि जो करनी होती है वो हमेशा डिनोमिनेटर में आती है। ये चीज तो क्लियर होगी? यस सर, ये चीज तो क्लियर है। दूसरी चीज, अगर मैं आपके सामने लिखता हूं करनी के ऊपर रूल, तो बात ऐसी है कि अगर मान लीजिए मैंने आपके सामने लिख दिया ए की पावर एन की पावर एन की करनी एन, इसका मतलब क्या होगा? एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको कहा 243 की पावर √5, इसका मतलब क्या है? 3125 की पावर √5, इसका मतलब क्या है बताइए। तो सर जैसा कि चर्चा का विषय बहुत प्यारा होता है और उसी प्यारे विषय को हम हमेशा से कहते हैं कि ए की पावर एन, ये तो पावर है, अब पावर तो ऊपर रहती है और करनी जो होती है वो 1 अपॉन में चली जाती है। और आप जानेंगे कि जब घात के ऊपर घात होती है तो क्या हो जाते हैं, गुणा हो जाती हैं चीजें, यानी कि ए की पावर 1 बचा, सही है, समझो। अब ये क्या है, तो आपको हमेशा याद रखना है कि जब 5 को काटना होगा तो इसको किस में बदलना होगा, पावर 5 में। तो 3 रेस टू पावर 5 की जो surds है वो √5 है, यानी कि हम इसको क्या लिख सकते हैं, 3 5 इंटू 1/5। किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं, टेंशन नहीं। ये क्या है, ये उसी तरह से हमने देखा सर ये 5 की पावर 5 है और उसका भी हमने क्या निकाल लिया, फिफ्थ रूट निकाल दिया, यानी कि ये भी क्या हो गया, 5 हो गया। यानी कि जहां मैं ये रूल लगा रहा हूं कि अगर ए की पावर n के ऊपर उसकी करनी सेम सेम एन वाली करनी हो तो आपका जो संख्या आती है वो एन ही निकल कर ए ही निकल कर आ जाती है। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। और ये जो मैं नंबर लिख रहा हूं ना, इनको भी दिमाग में रखना, क्योंकि पेपर में ये छोटी छोटी चीजें बहुत काम आने वाली है पावर कन्वर्जन में, है ना, कैलकुलेशन में ये छोटी छोटी चीजें बहुत काम आने वाली हैं। चलिए सर कोई दिक्कत नहीं है। अक्सर ऐसा बोला जाता है यार, है ना, करनी की अगर बात करते हैं ना हम लोग, तो अक्सर ऐसा बोला जाता है, यहाँ पर देख लेते हैं क्या है, एक चीज बोली जाती है, इनको है ना मतलब जोड़ने घटाने में बड़ी दिक्कत है। जैसे कि भाई कई बच्चों को है ना प्रॉब्लम आती है इसके ऑपरेशन में। जैसे कि मैंने लिख दिया √3, अब √3 इंटू √2 करूंगा तो है ना, तो कोई इसको √3 √2 ना लिख दे बस, ये मतलब ऐसा लगता है, जबकि ये आराम से आप लिख सकते हो। ओके मिट गया तुम, अभी रुको, चलो आराम से आप इसको लिख सकते हो क्या, √6, और अगर मैं इसको लिखता हूं √3 का क्यूब रूट और √2, क्या मैं इसको लिख सकता हूं √6 का क्यूब रूट? पहला स्टेटमेंट राइट है या दूसरा स्टेटमेंट राइट है, बताइए, which one is correct, which one is correct, कौन सा सही है भाई? तो आप ये बोलेंगे सर ऐसे क्वेश्चन आते हैं क्या? जी बिल्कुल यार, ये क्वेश्चंस आपके सीडीएस में पूछे गए थे स्टेटमेंट एंड कंक्लूजन में। तो भाई √3 इंटू √2 आपके सामने दे दिया, √6 गुणा करके √6 हो सकता है, और यहां √6 की पावर रूट क्यूब नहीं हो सकता, 6 की जो करनी है वो रूट क्यूब नहीं हो सकती। सर ऐसा क्यों? हमेशा याद रखें, हमेशा याद रखें, यहां सजातीय और विजातीय फर्क है भाई साहब, दोनों में फर्क होता है। आप सजातीय और विजातीय का मतलब समझते हैं क्या? यानी कि सेम सेम कास्ट के और अदर कास्ट के। यहां इस चीज से बहुत जरूरी है चीज समझना कि अगर यहां पर सेम सेम टू सेम है, यानी कि ये भी स्क्वायर रूट है, ये भी स्क्वायर रूट है, तो आपस में ये गुणा हो सकते हैं, आपस में ये डिवाइड हो सकते हैं, क्योंकि ये क्या है, सजातीय हैं। जैसे कि √3 √2 आपस में क्या है, सजातीय हैं। √3 का रूट क्यूब, √2 का रूट क्यूब आपस में क्या है, सजातीय हैं। लेकिन अगर मैं लिख देता हूं यहां पर √3 का रूट क्यूब और √2, ये आपस में विजातीय हो गए, यानी कि सेम नहीं है ना, सेम surds कहां है? तो अगर सेम surds नहीं है तो आपस में गुणा भी नहीं हो सकते।
बात समझ में आ रही है ना, ये चीजें क्लियर हो रही है ना? डिफरेंट और सेम में बहुत फर्क है। अब जैसे कि मैं आगे कंक्लूजन आपको देता हूं, कंक्लूजन इस तरह से भी निकल कर आ सकता है, जैसे कि मैंने आपको बोल दिया √5 की पावर √5 और √2 की पावर √5, अगर मैं इनको गुणा करता हूं तो क्या लिखूं बताओ? तो आप लिख सकते हो समान जात के हैं, यानी कि 5 दूनी 10। ठीक है भाई साहब, आराम से गुणा हो सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। सेम काम हम यहां भी कह सकते हैं कि अगर सजातीय हैं, जैसे कि मैंने लिख दिया √5 और प्लस √2, तो क्या होगा? जोड़ने में तो कुछ नहीं होगा, अब नहीं जुड़ रहा तो नहीं जुड़ रहा। लेकिन अगर मैंने लिख दिया √5, 2 √5 और 3 √5, अगर surds ही सेम आ गया तो आप इनको जोड़कर क्या लिख सकते हो? 5 √5। ये बात आपको समझनी होगी, छोटी छोटी चीजें हैं भाई साहब, ठीक है। तो चलिए इन चीजों को समझिए और जिससे कि आपके सामने चीजें क्लियर हो जाएं। और इस तरह की चीजों को हम बोलते हैं सिमिलर surds. मैं तो सिर्फ ये ऑपरेशन के लिए बता रहा हूं, बाकी इस तरह की चीजों में आपका सिर्फ और सिर्फ जोड़ घटाव आपको पता होना चाहिए। इनको बोलते हैं समरूप करनी, जहां पर आपकी अगर सेम टू सेम है तो वो जुड़ भी जाती हैं, वो घट भी जाती हैं, ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए। और गुणा वाली बात में सजातीय होगी तो गुणा हो जाएगी, डिवाइड भी हो जाती है। जैसे कि मैंने लिख दिया root cube of 15 divided by root cube of 3, तो क्या होगा बताओ? तो रूट क्यूब ऑफ 5 हो जाएगा। डिवाइड हो सकता है, लेकिन ध्यान रखना रूट क्यूब आएगा, सजातीय आना चाहिए कि 15 में 3 का भाग दूंगा तो 5, और रूट क्यूब के साथ। एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं ये लिखता हूं रूट क्यूब ऑफ 20 और 4, तो क्या लिखेंगे बताओ? कुछ आ सकता है क्या? नहीं आ सकता ना यार। क्यों? क्योंकि आपको पता लग गया कि यार ये सजातीय नहीं है ना सर, तो ये नहीं निकाल पाएंगे हम। अब लिखना है तो बस ये लिख सकते हो, बाकी उसका कोई लॉजिक नहीं है ना लिखने का। आप इसको लिख सकते हो 2, बस खत्म, इतना आप लिख सकते हो, बाकी इसको सॉल्व करके नहीं लिख सकते because of ये सजातीय नहीं है, है ना। चीजें क्लियर हो गई क्या? ये बात समझ में आ रही है? वेल डन भाई साहब, बहुत अच्छे तरह से ये चीजें क्लियर होनी चाहिए। अगर मैं पढ़ाऊंगा तो अच्छे से ही चीजें क्लियर होंगी, तभी आपको आगे क्या है बहुत फैमिलियर हो जाओगे आप इन चीजों के। आइए सर आगे चलते हैं, हम थे जहां पर आते हैं दोबारा से लौटकर और अपने महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करने के लिए तैयार हो जाते हैं। जैसा कि मैंने आपसे बोला कि अगर सजातीय है और यहां लिखा हुआ है a into B, तो ये nth root a into b का है, तो क्या मैं इनको अलग कर सकता हूं? अभी तो बताया था, यस you can. इनको लिखते जाओ बस, है ना। जैसे कि मैं एक एग्जांपल भी दे देता हूं, मैंने लिख दिया √6 वर्गमूल ऑफ 6, तो मैं इसको लिख सकता हूं वर्गमूल ऑफ 2 गुणा वर्गमूल ऑफ 3। मैंने लिख दिया 15 root fifth root of 3 into fifth root of, लिख सकता हूं 5। You can also write 1 1, तो चलो लॉग एग्जिस्ट नहीं करता, छोड़ो। तो इस तरह से आप लिख सकते हो। नेक्स्ट थ्योरम क्या हो सकती है? नेक्स्ट थ्योरम वही, अगर समान सेम surds हैं, जैसे कि मैंने लिख दिया m power of a upon b, mth root of a upon b, तो इसको आप लिख सकते हो mth root of a और mth root of b। Normal है, मतलब ऐसा नहीं है कि आपको कभी ऑकवर्ड लग रहा होगा, अरे यार ये कैसे हो गया, ऐसा नहीं है, सिंपल है, जैसा चलता है वैसा है। ठीक है भाई साहब, चीजें क्लियर हैं? चलिए सर, कोई इशू नहीं है। अब इसका एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे कि मैंने बोल दिया 10/2, तो आप इसको लिख सकते हो √5, कोई इशू नहीं है, क्योंकि सजाती हैं तो आराम से कैलकुलेशन हो सकती है। मैंने अभी सब यही समझाया था आपको। मैंने लिख दिया फिफ्थ और रूट क्यूब और 2 का रूट क्यूब, तो इसको क्या लिख सकते हो, रूट क्यूब ऑफ 2.5, 5/2 का डिवाइड करके, तो आप लिख सकते हो क्योंकि ये सजाती हैं सारी चीजें। ठीक है, बैंकिंग की क्लास कब होता है? 3 बजे। ठीक है, 3 बजे होता है। ठीक है, अब चलते हैं भैया आगे, और आगे की चीजें काफी प्यारी होने वाली हैं। अगली प्रॉपर्टी की तरफ चर्चा करते हैं। प्रॉपर्टी में ज्यादा समय वेस्ट इसलिए नहीं कर रहा हूं क्योंकि जो चीजें आगे आएंगी उसमें आपको समय देना है। परिमेयकरण बड़ी सॉलिड चीज है यार, आज सीरीज वीरीज सब सिखा दूंगा, रूट वूट फूट फूट सब। ठीक है, अभी मजा आएगा यार, एंजॉय करिए, पर डे क्लास को एंजॉय करिए करिए आप लोग। और ये क्योंकि सब आपके लिए है यार, और किसी के लिए नहीं है ये। ये लो भैया, ऐसे लिख दूं अगर मैं तो कोई नाराजगी, कोई शंका, कोई दिक्कत, तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं क्या, ए की पावर, अब थोड़ा मजा आएगा प्रॉपर्टीज में, लिख सकता हूं क्या my dear, बोलिए यस। और क्या मैं इसको ये भी लिख सकता हूं क्या कि भाई एन अब आगे आ जा और एम अब पीछे चला जा? Yes you can. M, जैसे कि एक एग्जांपल लेता हूं आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। मैंने लिख दिया √2 की पावर रूट वर्गमूल का भी घनमूल। इसको हम क्या क्या लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं, देखना आपको पता है ये दोनों ही surds हैं, 1/2 ये भी surds है गुणा 1/3, यानी कि ये कितना हो गया 2 की पावर 1/6, यानी कि 6th root of 2 यस। अब इसमें कोई शर्म थोड़ी ना है कि इस चीज को आपने लिखा है, तो इसको आप ऐसे भी तो लिख सकते हो, 2 की पावर 1/3, यहाँ तीसरा ले लो और यहाँ दूसरा ले लो, बात तो बराबर ही है। चीजें क्लियर है ना? ठीक है। हाँ सर, टेस्ट की लिंक भेजो 6:30 बजे वाली। शुभम अभी भेज दूं क्या? वो नीचे कमेंट बॉक्स में आएगी डियर, टाइम पर आ जाया करो। अगर जिंदगी में कुछ बनना है तो डिसिप्लिन ले आओ अपनी जिंदगी में, कुछ ना कुछ बन जाओगे। अगर जिंदगी में तुम डिसिप्लिन नहीं इकट्ठा कर पाए तो शायद बहुत मुश्किल आ जाए। तो जिंदगी में डिसिप्लिन बहुत जरूरी है डियर, ध्यान रखना। तो यहां तक चीजें क्लियर हो गई क्या? बोले सर क्यों नहीं होंगी, बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो गई। और एक और प्रॉपर्टी और है, जैसे कि मैंने लिख दिया इसकी पावर रूट एम और इसकी पावर रूट एम ले लिया और इसकी पावर ये एम बना दिया। इसको तो हम क्या लिख सकते हैं, ए एम अपॉन एन, ये तो पहले से ही पढ़ रखी है, पता है ना। अगर मैं इसको लिख देता हूँ 2 का स्क्वायर का रूट क्यूब, तो इसको आप डायरेक्टली क्या लिखोगे, 2 की पावर 2/3। क्या गजब बात है। अब देखो इसी चीज़ पर आप बार बार फंसते हो कई बार। मैंने लिख दिया, क्या होता है ये, इसको आप इस तरह से लिख सकते हो और इसको आप सॉल्व करना चाहते हो तो क्या करोगे, तो यहां पर हम कहेंगे सर ये 3 की पावर 4 81 हो गया, ठीक है। या आप इसको लिख सकते थे 27 की पावर 4/3। क्यों सही कहा ना, क्योंकि ये तो आपकी करनी है, जो करनी डिनोमिनेटर में आती है और जो पावर होती है वो न्यूमरेटर में आता है। कोई दिक्कत? चलिए सर नेक्स्ट, अगली प्रॉपर्टी। अगली प्रॉपर्टी बड़ी काम की है भाई, क्या है, आ जाओ। मैं कहता हूं root a plus root b का अगर मैं होल स्क्वायर कर दूं तो क्या हो जाएगा बताओ। Root a plus root b का होल स्क्वायर कर दूं तो क्या लिखूंगा, बोलो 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 भाई, आप सभी का स्वागत है, जल्दी से बताओ। Root a plus root b का अगर होल स्क्वायर कर दूं तो क्या होगा, तो ये हो जाएगा sir a plus b plus 2 root a b. और अगर मैं root a minus root b का होल स्क्वायर कर दूं तो ये हो जाएगा sir a plus b minus 2 root a b.
तो अगर मैं आपसे कहूं कि ये इक्वेशन नंबर 1 है और ये इक्वेशन नंबर 2 है, मैंने इन दोनों को जोड़ दिया, तो जैसे ही हम देखते हैं कि root a plus root b का whole square plus root a minus root b का होल स्क्वायर अगर आ जाए, तो अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं तो क्या हो जाएगा, 2a plus B. कोई दिक्कत? बोले नहीं सर। क्या ये पेपर में आएगा? अरे भाई साहब कैसी बात कर दी आपने, हैं, यही तो आएगा बस। चलिए अब इसको अगर मैं माइनस कर दूं तो, अगर मैं माइनस कर दूं, यानी कि सर माइनस कर दोगे तो ये कट जाएंगे और ये प्लस हो जाएगा, यानी कि 4ab, क्योंकि रूट ए बी रूट ए बी हो जाएगा कितना, अरे जुड़ता है भाई, तो ये हो जाएगा 4 अंडर रूट ए बी। ठीक है क्या, ये सही है। कितना हो जाएगा, 4 under root a b. Sir question आते हैं क्या पेपर में? 4 अंडर रूट ए बी होगा, ध्यान रखना, ये गड़बड़ मत कर देना, ए बी कर दो कहीं, क्योंकि ए तो रूट में है ना, ए और बी अगर नेचुरल होते तो नेचुरल लिखते आप, अगर रूट में है तो रूट में लिखोगे भाई, क्यों क्यों भाई हैं? बोले ठीक है सर, एग्जाम्पल ले लेते हैं। पेपर में कैसा प्रश्न आ सकता है? पेपर में ये प्रश्न आता है, √7 प्लस √3 का होल स्क्वायर √7 माइनस √3 का होल स्क्वायर बराबर क्या होगा? अब तुरंत करना है, बीच में प्लस आ गया तो 2a plus B हो जाएगा सर 20। बोलो क्या बोलते हो, बोलो क्या बोलते हो? बोले सर ये तो गजब हो गया। यानी कि अगर मैं एक एग्जांपल और देता हूं, √9, √9 क्यों दूं, √11 प्लस √3 का whole square minus √11 minus √3 का होल स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा बताओ? सर रूट क्यों हटाया a plus B में? क्योंकि यार जब a plus B का होल स्क्वायर करते हैं तो a square आता है, तो रूट a का स्क्वायर a होता है, रूट b का स्क्वायर b होता है। हैं? <laughs> क्या चमन आदमी है भाई साहब, करके तो देखो, ऐसे थोड़ी ना कोई ऐसे कोई मजाक थोड़ी चल रहा है यार, करोगे नहीं तो आएगा कैसे? हाँ चलो क्या होगा भाई? 4 अंडर रूट AB यानी कि 4 √33, 4 √33। चीजें क्लियर है भाई साहब? यहां तक किसी को कोई आपत्ति, कोई संकट, कोई समस्या, कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कोई टेंशन तो नहीं है ना? बोले सर नहीं है। और ये प्रश्न पेपर में आते हैं भाई, है ना, ये सब कुछ मजाक नहीं चल रहा है, पहले ही बता रहा हूं। कहीं आप ये सोच रहे हो कि यार अभी तो मजाक ही चल रहा है, सीरियस बातें होंगी, इतने तो फिर सारी पिक्चर ही खत्म हो जाएगी। जब तुम सीरियस होगे तब तक तो पूरा मैच ही खत्म हो जाता है ना, अक्सर देखा होगा आपने। बोले ठीक है गुरुजी, बात आप समझ में आ गई। भाई दो चीजें जिंदगी में हमने पढ़ी हैं, परिमेय संख्या और अपरिमेय। पता है ना आपको परिमेय और अपरिमेय क्या होता है? हाँ, मैं एक ही चीज बताऊंगा और पूरा मामला सेट है। परिमेय को कहते हैं रैशनल नंबर और अपरिमेय को कहते हैं इरेशनल नंबर। ठीक है सर, क्यों लिखा है? एक ही चीज बताऊंगा बस, और जिंदगी भर नहीं भूलोगे और पहचान खत्म नहीं होगी आप। संख्या में नॉन परफेक्ट की छवि, छवि मतलब छाया, छाया मतलब शैडो, नजर आ जाए तो दूर से देखकर ही कह देना तुम तो अपरिमेय निकली। ठीक है, बाकी सब परिमेय सिंपल, यानी कि P by Q की फॉर्म में आ जाए या कोई भी नंबर रिपीटिंग हो वो भी परिमेय होता है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक ही संख्या को हम डिसाइड नहीं कर पाए। बोले यार पाई क्या है? बोले पाई यार अपरिमेय है। सर क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? एक्चुअल में पाई एक ऐसा नंबर है जो नॉन रिपीटिंग है और नॉन टर्मिनेटिंग है। तो अपरिमेय संख्याओं की एक पहचान और हो सकती है, एक पहचान और, या कि साथ के साथ इंक्लूड कर लो, नॉन टर्मिनेटिंग Non recurring decimal. बस ये भी अपरिमेय में आते हैं। जैसे कि पाई क्या है, एक अपरिमेय संख्या है। क्यों? क्योंकि पाई का कोई मान ही नहीं निकल पा रहा है, भगे ही जा रहा है, भगे ही जा रहा है, पाई का कोई मान नहीं है। फिर आप कहोगे सर 22/7 क्या कर रहा है? मैंने कहा भाई 22/7 तो हमने क्या ले रखा है, एक सॉल्व करने के लिए हम पैरामीटर डिसाइड कर चुके हैं बस कि यार 22/7 इतना हो जाएगा, ऐसे ले लेते हैं। अब जब 22/7 आप कैलकुलेटर से डिवाइड करोगे ना तो 22/7 है ना रिकरिंग आ जाता है। आप करके देख लो, 22/7 को मैं भी करके देखता हूं और आप वैल्यू भी लिख लेते हैं उसकी। 22/7 देखो रिकरिंग आ गया, जबकि पाई की वैल्यू रिकरिंग होती नहीं है। और 7 आ रहा है ना तो वही 142857 आएगा, वही 142857 देख लो। तो हम यहाँ 3.14 ले लेते हैं, ऐसे कर लेते हैं। तो ये देखो रिपीट होता जा रहा है अनंत तक, 142857, तो ये रिपीटिंग में आ गया, ये रिकरिंग में नहीं आता, मतलब रिकरिंग हो गया, ये नॉन रिकरिंग वाले इसमें नॉन उसमें आते हैं परिमेय में। यानी कि कुल मिलाकर यहाँ कोई ऐसी बात नहीं है, पहचान बतानी थी बस, इतनी सी चर्चा थी। और ये मैंने इसलिए बता दिया कि आप कभी भी आप गलती नहीं करोगे आप, यानी कि अगर मैं कोई संख्या आपसे पूछ लूं, क्योंकि पेपर में ये पूछे जाते हैं कि भाई ये बताओ √3 into √2, √3 into √3, √5 into √7, √8 into √2, निम्नलिखित में से कौन, निम्नलिखित कौन इरेशनल है? अब ये पूछ लिया जाता है। अब कहोगे अरे सर क्या क्वेश्चन पूछ लिया, पूछा जाता है भाई, पूछा जाता है। बताओ, एक बच्चे ने तो देखो मेरे को हिला दिया, उसने ये कह दिया कि सर ये तो टर्मिनेट हो रहा है। अरे टर्मिनेट का मतलब होता है, छोड़ो यार अब क्या चर्चा करूं, बहस का मुद्दा ही नहीं है। टर्मिनेट का मतलब होता है कि बस खत्म हो गई, रिपीट लगातार चलेगा ये अनंत तक, उसको कहते हैं नॉन टर्मिनेटिंग। चलिए तो सर कहां कहानी पर हो आप? सर हमारा जो आंसर होने वाला है वो होने वाला है विकल्प नंबर ए √6, और बाकी के सारे परिमेय है क्या? हाँ, ये 3 आ रहा है, ये 35 आ रहा है रूट, सी भी होगा, 8 दूनी 16, ये कितना हो जाएगा, ये नहीं होगा, ये परिमेय होंगे दोनों, ये दोनों तो परिमेय हैं, रैशनल हैं, और ये इरेशनल है। ये बात आपको समझ में आनी जरूरी है। और ये दोनों जो हैं ये सॉरी यार, ये रैशनल हैं दोनों और ये दोनों इरेशनल हैं। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं अब। चलो तो सर अब क्या कहना चाहते हो ये बताओ। मैं ये कहना चाहता हूं, जैसे कि कोई संख्या मैंने लिख दी, जैसे कि कोई संख्या मैंने इस प्रकार लिख दी x plus root Y, ये परिमेय है अपरिमेय, और y is a non perfect square number, यानी कि y मैंने लिख दिया है कि y आपका क्या है, अपूर्ण वर्गमूल है, यानी कि पूर्ण वर्गमूल नहीं निकलेगा इसका। तो बोले सर आपने जब ये लिख ही दिया तो ये आपकी जो संख्या हो गई वो इरेशनल हो गई। तो हमेशा याद रखना, हमेशा याद रखना कि ये संख्या आपकी क्या हो गई, इरेशनल हो गई। तो कभी भी आपके सामने अगर x plus root Y आ गया तो इस संख्या का एक संयुग्मी होता है, संयुग्मी जो होता है ना वो कभी भी लड़ाई झगड़े में बिलीव ही नहीं रखता। मतलब उनके अंदर ऐसा नहीं है कि यार संख्या के बीच में एक का गैप हो, नहीं। अगर मैं इस अपरिमेय संख्या का आपसे संयुग्मी पूछूंगा तो माइनस वाला होगा। संयुग्मी क्या होता है, माइनस वाला होता है। प्लस का संयुग्मी माइनस, प्लस का संयुग्मी माइनस, प्लस का संयुग्मी माइनस। अब संयुग्मी क्यों काम आया सर? क्योंकि भाई बिना इसके हम किसी भी संख्या को परिमेय संख्या में परिवर्तित नहीं कर सकते या फिर फर्दर सॉल्व नहीं कर सकते। तो ये संयुग्मी है, प्लस का माइनस होता है और माइनस का प्लस होता है। ये बात समझ में आ गई। यानी कि अगर मैं किसी चीज को लिख दूं और मैं आपसे एक क्वेश्चन दे दूं आपके सामने कि भैया बताओ मेरे को 3 प्लस रूट 5 का संयुग्मी क्या होगा, तो आप आंख बंद करके कह देना कि 3 माइनस रूट 5। मैं बोल दूं कि 7 प्लस रूट 3 का संयुग्मी क्या होगा, आप कह सकते हो कि 7 माइनस रूट 3। मैं बोल दूं कि 5 माइनस 2 रूट 3 का संयुग्मी क्या होगा, 5 प्लस 2 रूट 3। मैं बोल दूं 3 माइनस रूट 2 का संयुग्मी क्या होगा, तो आप बोलोगे 3 प्लस रूट 2। कुछ नहीं करना, प्लस से माइनस, माइनस से प्लस, प्लस से माइनस से प्लस, माइनस से प्लस, इस तरह से संयुग्मी बन जाते हैं। अब मैं आगे आगे धीरे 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 कहां प्रवेश कर रहा हूं, मैं प्रवेश कर रहा हूं परिमेयकरण की तरफ, परिमेयकरण की दुनिया में प्रवेश कर रहा हूं मैं, और अपरिमेय संख्याओं पर चर्चा कर रहा हूं। तो चलिए इस चर्चा के विषय को आगे बढ़ाते हैं और आगे चलते हैं। एक्स और वाई आपके सामने ये होगा, ठीक है। चर्चा का विषय ये है कि कभी भी two इरेशनल नंबर को इक्वल दिखाना पड़े तो शर्त क्या होगी? जैसे x plus root Y बराबर मैंने लिख दिया p plus root q। मैं बोल रहा हूं कि ये दोनों इक्वल हैं, मैं ये बोल रहा हूं ये दोनों इक्वल हैं। एक बच्चा कह रहा है आज क्लास में बच्चे आ गए, ntpc की डेट आ गया, ये खुद ही आज आया है, जबकि उसको नहीं पता कि रोज बच्चे पढ़ रहे हैं। जागो भाई, बरसाती मेंढक मत बनो। बरसात आएगी तब निकलूंगा, बरसात नहीं आएगी तो नहीं निकलूंगा। ज्ञान तो ऐसी गंगा है भाई, जितना नहा सको नहा लो, क्योंकि जीवन भर सीखना है। क्योंकि जीवन यही है कि अगर आप अपने काम से परे हो जाओगे ना कि दुनिया की सारी मुसीबतें आपको घेर लेंगी, और काम ऐसी चीज़ है जो आपको हमेशा मोटिवेशन देगा कि भाई ये तो मैं कर सकता हूँ क्योंकि ये मेरे हाथ में है, बाकी और कुछ तुम्हारे हाथ में नहीं है, और कुछ दुनिया के हाथ में है। तुम्हारी टेंशन, तुम्हारी परेशानियाँ, तुम्हारी प्रॉब्लम्स सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे हाथ में है अपना काम करना। अगर आप वो अच्छे से कर रहे हो ना तो तुम बाकी टेंशनों से बचकर रहोगे। वरना चर्चा तो बहुत होती है, दो आदमी बैठ जाएंगे पूरा दिन निकाल सकते हैं इसी बात पर कि जीतना कौन चाहिए चुनाव में। ट्रेन का 6-6 घंटे का सफर कट जाता है केवल इसी चर्चा पर कि यार वो लड़की कितनी प्यारी थी, है ना। तो इस चीज में ना पड़ो, पढ़ाई पर ध्यान दो, अपना काम पे फोकस करो, ठीक है। चलिए, तो क्या हम ये कह सकते हैं सर कि ये शर्त तभी होती है जब x बराबर p होगा और y बराबर आपका q होगा। ये शर्त तभी पॉसिबल है, अन्यथा नहीं है। आप x को q के p q के बराबर नहीं कर सकते, यानी कि परिमेय संख्या को परिमेय के बराबर और अपरिमेय संख्या को अपरिमेय के बराबर करना है, ठीक है। चलिए क्लियर है भाई, तो ये शर्त है। अब हम आगे चलते हैं थोड़ा सा और आगे की आपको दुनिया में थोड़ा प्रवेश कराते हैं और देखते हैं कि कितनी रंगीन है ये दुनिया। आइए भाई साहब, और आपको इसका वो देते हैं बढ़िया सा उदाहरण। <clears throat> Topic डाल लीजिए रैशनलाइजेशन। आज टेस्ट होगा इस पर, ऐसे नहीं देखना है, हाँ इस पर टेस्ट होने वाला है आज 6:30 बजे, फिर देखते हैं कि क्या होगा। और कल मेगा टेस्ट है 3 बजे, सब लोग तैयार रहना। रैशनलाइजेशन, परिमेयकरण है, कौन सा करण?
चलिए, एक बच्चा कह रहा है ग्रुप डी के लिए क्लास लीजिए। अरे भाई ग्रुप डी के लिए भी तो चल रही है क्लास। ग्रुप डी में मैथ अलग आती है कि तुम्हारे ग्रुप डी में, और 12:30 बजे जो क्लास चल रही है और पिछले 1.5 साल से जो चल रही है उसका क्या करें? पढ़ने का बहाना, ना पढ़ने का बहाना मत ढूंढो, है ना। बहुत सारे बच्चे हैं ना पढ़ने का बहाना ढूंढते हैं। चलिए, तो देखो भैया, रैशनलाइजेशन के ऊपर हम चर्चा कर रहे हैं और रैशनलाइजेशन के ऊपर देखो चर्चा का विषय कैसा है। रैशनलाइजेशन कब काम आया? जब किसी संख्या के नीचे कोई अपरिमेय संख्या आ गई तो इसको हमने क्या कर दिया, रैशनलाइज कर दिया। तो इस संख्या को रैशनलाइज करने का तरीका क्या होता है, 1/√a, इस रूट ए को समान रूट ए से गुणा कर दो, क्योंकि ये आपकी प्योर अपरिमेय संख्या है। और जैसे ही आप जानते हैं कि सजातीय है तो root a into root a कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो पहली चीज इसका एग्जाम्पल, जैसे कि मैंने लिख दिया 1/√5 का परिमेयकरण करो। कभी भी है ना, मतलब गणित में ये देखा जाता है, गणित कभी भी अलाउ नहीं करती इस चीज को, है ना। गणित है ना कभी भी अलाउ करती ही नहीं है कि आप किसी भी अपरिमेय संख्या को डिनोमिनेटर में लिख दो। अब यहां आपके root a into root a करने से क्या आपकी संख्या में कोई परिवर्तन आएगा क्या? कभी नहीं आएगा। तो root a into root a करेंगे तो ए हो गया। चलिएगा, तो क्या हम कह सकते हैं सर, इसको अगर परिमेयकरण करेंगे तो √5 ऊपर आएगा, नीचे 5 आ जाएगा। अगली बात करता हूं, सारी चीजें कवर होंगी और दिल नहीं खुश हो जाए तो फिर कहिएगा मेरे से आप। मैंने लिखा root a plus root b, direct चीजें बताऊंगा डायरेक्ट। बोले sir root a 1/root a plus root b है तो क्या करूं, इसका भी हम परिमेयकरण करते हैं, क्योंकि जब नीचे अपरिमेय संख्या आ जाती है ना तो इसकी तकलीफ यही समझ सकता है, तुम लोग नहीं समझ पाओगे। तो root a plus root b अगर आ गया तो क्या करना है, root a minus root b। ये क्या है सर, ये इसका कॉन्जुगेट है और इसके कॉन्जुगेट से गुणा इसलिए किया जाता है, बात को सुनना, इसके कॉन्जुगेट से गुणा इसलिए किया जाता है जिससे कि आपका a plus b into a minus b बन जाए, और जो आपको क्या दे दे, root a minus root b तो ऊपर आ गया। यानी कि कभी भी आपके सामने नीचे प्लस हो तो सबसे पहले आप इसका कॉन्जुगेट को ऊपर रख दो और नीचे क्या लिख दो, नीचे देखो रूट ए का स्क्वायर ए और रूट बी का स्क्वायर बी, यानी कि ए और बी में जो अंतर हो वो लिख दो। यानी कि आज के बाद अगर मैं एग्जाम्पल आपको देता हूं कि 1/√5 और प्लस √3, तो आंख बंद करके आप क्या लिख सकते हो, √5 माइनस √3 बटे 2। क्या बोलते हो? डायरेक्ट लिख सकते हो, क्योंकि कहानी पता है कि अगर नीचे अगर प्लस आ गया तो ऊपर इसका कॉन्जुगेट आएगा और नीचे a minus B आएगा। जैसे कि मैं और एग्जांपल आपको देता हूं, मैंने आपसे कहा कि भैया 1/7 प्लस 2 √3 या 4 √3, तो क्या होगा बताओ? इसका कॉन्जुगेट क्या होता है, 7 माइनस 4 √3। ठीक है, अब यहां आपको पता है कि यार यहां आपके सामने क्या है, इसका कॉन्जुगेट ऊपर आ गया, लेकिन नीचे एक्चुअल में क्या आता है, इसका भी स्क्वायर और इसका भी स्क्वायर। ये बात याद रखना, इसका भी स्क्वायर और इसका भी स्क्वायर का अंतर है ये, क्योंकि ये ए और बी लिखा हुआ है, ये तब लिखा हुआ है जब यहां रूट ए और रूट बी था, यानी कि एक्चुअल में ये है तो स्क्वायर ही, लेकिन यहां रूट ए रूट बी है तो लगता है कि यार संख्या ही का ले लो। हाँ बात वही है, क्योंकि आप इतना सोचो कि यार नीचे क्या आने वाला है, नीचे आपका अंडर रूट, अगर मैं इसको 49 लिख दूं और इसको मैं नीचे लिख दूं माइनस का 48, तो आपका बात बन जाएगी, क्योंकि कॉन्जुगेट तो यही बचा a minus B, तो यानी कि 1 आएगा। लेकिन आप हमेशा ये ध्यान रखना कि चीजों को रटने की बजाय समझकर काम करें कि यार नीचे जो है ना वो a square minus b square है, यानी कि 7 का 49 और 4 √3 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, 7 प्लस 4 √3 गुणा 7 माइनस 4 √3, यही तो आता है, यही आता है ना। तो ये डाउट भी मैं क्लियर कर रहा हूं हाथ के आती कि ये a square minus b square, तो 4 4 16 और √3 √3 3, तो 49 में से 48 गया तो 1, यानी कि नीचे 1 आ जाएगा। तो कभी भी गलती से भी गलती करने से पहले एक बार गलती को सोच लेना कि ये गलती मेरे से कब पहली बार गलती हुई थी। ठीक है भाई साहब, चीजें क्लियर हो रही हैं, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से क्लियर हो रही है ना, ये हुई ना बात। अब हम चलते हैं आगे, चीजों को और आगे पढ़ते हैं भैया। ठीक है, अब मैंने लिखा कि root a minus root b, अगर मुझे इस अपरिमेय संख्या का परिमेयकरण करना हो तो क्या करूंगा, कुछ नहीं, सेम दिमाग लगाना है। सर अभी सिखाया ना आपने कि नीचे अपरिमेय संख्याएं अच्छी नहीं होती हैं, तो आपने इसके कॉन्जुगेट का ऊपर गुणा कर दिया, और जैसे ही आपने इसके कॉन्जुगेट का ऊपर गुणा किया ना, वैसे ही देखो ए प्लस वही वाली बात बन गई कि ऊपर तो कॉन्जुगेट आ जाता है और नीचे क्या बन जाता है ए माइनस बी। और बशर्ते कि ये याद रखें कि ये ए बी आया है मैं मानता हूं, ये ए बी आया है ये मैं मानता हूं, लेकिन मैं इतना भी जरूर जानता हूं कि ये स्क्वायर है। ठीक है, चलिए सर ये बात हमें समझ में आ गई। और इसी का एक एग्जाम्पल जीतता जाता मैं आपको देता हूं। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने लिखा 5 - 2 √6, मुझे इसको जामा पहनाओ। आप समझ में आ रहा है ना कि हाँ सर सही कह रहे हो आप कि यहाँ 5 रूट में थोड़ी ना है, तो ऐसा थोड़ी है कि नहीं होगा, पर तरीका वही होता है। 5 प्लस √2 √6 कॉन्जुगेट को लिख दिया, यस। अब नीचे क्या आएगा वो दिमाग से सोचो, 5 का 25, 4 6 24, यानी कि 1 आएगा, यानी कि आप डायरेक्टली 5 प्लस 2 √6 लिख देते हैं। और अक्सर आपने देखा होगा ये कोई मामूली चीज तो नहीं है भाई, है ना, ये कोई मामूली चीज तो नहीं है भाई। प्यार से देखो, बहुत कुछ छिपा हुआ है इसके अंदर। और आपको पता है कि अक्सर हम ऐसे डायरेक्टली लिख दिया करते हैं कि 5 माइनस 2 √6 5 प्लस 2 √6 लिख दिया करते हैं। वो इसी वजह से लिख दिया करते हैं कि हमेशा ये बात भी आप याद रखना, हमेशा आप ये बात भी याद रखना कि जब दो कॉन्जुगेट आपस में गुणा होकर एक बना रहे हों तो एक दूसरे का रिवर्स होता है। जैसे कि a plus root B हमेशा बराबर होगा a minus root B के, जैसा कि यहां हो रहा है, जैसा कि पिछले प्रश्न में हुआ, 7 प्लस 4 √3 7 माइनस 4 √3 बन गया। क्यों? क्योंकि दोनों का गुणा एक आ रहा है। और ये चीज फील करने की है, ये अरे बार बार नहीं बताई जाती हैं चीजें, जब आप पढ़ते हो तो ये तैयार किया जाता है एक बच्चे को। हाँ, ऐसे सोच बनानी है भाई, और ऐसे अगर सोच बना ली तो काम हो जाना है। चलिए सर, यहां तक तो सर कोई तकलीफ आई नहीं, उल्टा अच्छा लगा। मैंने कहा बस वही लगना चाहिए, क्योंकि अब आप और ज्यादा तेज होने वाले हो। कैसे? आइए, हर एक चीज क्वेश्चन बना रही है भाई, है ना। अक्सर ऐसा होता है कि root a minus root b, root a plus root b ऐसा दे दिया, इसको क्या लिखोगे आप खुद बताओ। अगर मैं इसका परिमेयकरण करना चाहूं तो sir root a minus root b, root a plus root b, इसके हमेशा डिनोमिनेटर के कॉन्जुगेट का गुणा होगा, तो root a minus root b का ऊपर नीचे गुणा कर दिया तो क्या कहानी बन गई, root a minus root b का होल स्क्वायर, नीचे आ गया sir a minus b. Any problem?
किसी को कोई समस्या तो नहीं होनी चाहिए। और सेशन को लाइक करने में कोई समस्या है तो वो भी डिस्कस कर लेते हैं, उसके ऊपर भी चर्चा करेंगे। संडे को लाइव आऊंगा इंस्टाग्राम पे। चलिए तो देखिए सर, इसको अगर लिखें तो root a plus root b, root a minus root b, इसको करके बताओ। तो सर इसको भी आप डायरेक्टली लिखो, डायरेक्टली। तो सर ऐसी बात है, आप इसको लिख सकते हो कि root a plus root b का whole square upon a minus b। भाई हो गया ना, क्योंकि जब आप कॉन्जुगेट का गुणा कर रहे हो तो कॉन्जुगेट यही तो है इसका, तो ये तो ऊपर दे रखा है, तो दोनों का इसका होल स्क्वायर ही तो बनेगा। दो बार गुणा हो रही है कोई चीज तो होल स्क्वायर, यहां भी दो बार गुणा हो रही है तो होल स्क्वायर। अब कहानी इस तरह से बनती है। देखिए ये प्रश्न क्वेश्चन लगा लीजिए, इंपॉर्टेंट लगा लीजिए, और आज आपसे बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें पूछी जाने वाली हैं टेस्ट में, इसी परिमेयकरण की तरफ चलते हुए। देखो भाई साहब, ऐसा क्वेश्चन कल को पेपर में आ जावे, root a plus root b upon root a minus का root b plus root a minus का root b upon root a plus का रूट बी, तो चर्चा का विषय आप खुद बताएं क्या होगा। देखो भाई साहब, इसको इससे गुणा करते हैं, इसको इससे गुणा करते हैं, तो सर ये देखो ये हो गया root a plus root b का होल स्क्वायर, बीच में चिन्ह किसका है, प्लस का है, root a minus root b का होल स्क्वायर, बहुत बढ़िया। अपॉन में क्या आ जाएगा, दोनों का एलसीएम यानी a minus b, very good. और यार ये अभी अभी पढ़ाया था ये शुरुआत में, सबसे शुरुआत में लिखाया था। एक बच्चा कह रहा है हिंदी भी लिखो, अरे भाई ए और बी की हिंदी क्या लिखूं है, मंटू मंटू वाली बातें कर रहा है। तो a root a root b अभी मैंने बताया था ना, क्या था ये, क्या था ये, वो सर वो ए प्लस बी था, 2a plus B. हाँ क्या होता है, 2 under root a square b square होता है। अब 2a square b square होता है, अंडर रूट ए और अंडर रूट बी है तो 2a plus b upon a minus b. अब देखो क्वेश्चन कैसे आते हैं इस पर।
एग्जाम्पल देखिए प्लीज। देखो भाई, ये वही क्वेश्चंस हैं जो आपके पेपर में पूछे गए थे इस बार, और वही क्वेश्चन मैं आपके सामने रख रहा हूं, रूबरू कर लीजिए इस क्वेश्चन को। √3 प्लस √2 अपॉन √3 माइनस का √2 प्लस √3 माइनस का √2 अपॉन √3 प्लस √2, क्या होगा बताओ डायरेक्ट। तो आप देखो, ये देखोगे, ये होल स्क्वायर, ये होल स्क्वायर, यानी कि 2 टाइम्स ऑफ 3 प्लस 2, तो 2 टाइम्स ऑफ 3 प्लस 2, और नीचे क्या आता है a minus का b, 1, 10 answer आ गया। मजा आ रहा है डियर? गणित का फील आ रहा है क्या? फील बहुत जरूरी है, आवश्यकता फील की है। अगर आपको फील आ गया तो आप टेंशन मत लीजिए, ये सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए क्लास है, मैंने पहले ही बोला था, और हर गवर्नमेंट एग्जाम में और परिमेयकरण ना आए तो ऐसा हो नहीं सकता, ठीक है। हर चीज आपके लिए महत्वपूर्ण, हर चीज आपके लिए उपयोगी, बस आप कितना वैल्यू देते हैं वो जरूरी है, ठीक है भाई साहब। चलिए सर, ये चीज क्लियर हो गई। अब इसी पे एक क्वेश्चन और दिया जाए, √4 प्लस √3 √7 माइनस √3 प्लस √7 माइनस √3 √7 प्लस √3। आंसर दो तुरंत, अत्यंत। बीच में प्लस है, ये ध्यान रखना, बीच में प्लस है तो प्लस वाला लॉजिक बनेगा, है ना। अब थोड़ा सा मैं फंसाने की कोशिश कर रहा हूं, बस फंसना मत, बस अगर ऐसा कुछ लिख दूं तो घबराना नहीं है, बस चीजों के अंदर सेंस आपका होना चाहिए, बस करो। फिर माइनस वाला करते हैं, फिर परिमेयकरण फिनिश, फिर क्वेश्चन स्टार्ट। तो सर ऐसी बात है, यहां हम लेते हैं 2 टाइम्स ऑफ, ये a है तो a का स्क्वायर √7 का स्क्वायर 7 प्लस b का स्क्वायर √3 का स्क्वायर 3, यही तो होता है, क्योंकि ये स्क्वायर स्क्वायर बनेगा, नीचे a minus B, तो 7 में से 3 गए तो 4, तो सर ये हो गया 10 दूनी 20 बटे 4, 5 आंसर आ गया। पेपर में आ जाता है, जाने क्या क्या करते हैं, अब कितनी जल्दी आ रहा है, बस एक सोच की वजह से आ रहा है और कुछ भी जादू नहीं है भाई, ये चीजें हैं सामने, तरीका है बस, है ना। चलिए अब डायरेक्टली ये बता देता तो फील आता क्या? नहीं आता, फिर आप कब तक याद रख पाते, और एग्जाम में ऐसा होता है कि बच्चा भूल जाता है आखिरी में। लेकिन यहां आपको सेंस डेवलप कर दिया मैंने कि यार ये होल स्क्वायर, ये भी होल स्क्वायर, और इसके होल स्क्वायर का बनता है 2 times of a plus b, दोनों को जोड़कर, और नीचे आता है a square minus b square, तो a minus B.
ठीक है, बन गया ना, a square a plus b into a minus b, तो ए स्क्वायर 7 का रूट 7 का स्क्वायर 7 और रूट 3 का स्क्वायर 3। अब इसका बताओ, चलिए टेस्ट जरूर देना है आज, टेस्ट बहुत बढ़िया होने वाला है। देखो डायरेक्ट आंसर आएंगे। यहां ध्यान रखें कि ये 2 है, अब चाहो तो आप अपनी कन्वीनियंट के लिए इसको रूट 4 भी लिख सकते हो, लेकिन मत लिखो, फिर तो छेड़खानी हो गई ना। फिर क्या करें सर, ये होल स्क्वायर, ये भी होल स्क्वायर, तसल्ली से, बीच में प्लस है तो 2 टाइम्स ऑफ, ये आपका एक्चुअल में क्या है पता है, ये आपका एक्चुअल में ए है, तो ए का स्क्वायर करो 4, ये रूट 3 बी है तो बी का स्क्वायर करो 3, और नीचे क्या आ रहा है ए माइनस बी, यानी कि 4 माइनस 3, क्योंकि 2 का स्क्वायर 4 और रूट 3 का स्क्वायर 3, तो ए माइनस बी क्या है, a square minus b square है एक्चुअल में, तो 4 में से 3 गया तो 1, तो 14 आंसर होगा। अंडरस्टैंड, समझो, है ना, क्योंकि हमेशा यही बच्चा गलती करता है कि पढ़ तो पूरा लेते हैं हम, रट भी लेते हैं, अब बच्चा ए और बी नहीं पहचान पाता लास्ट में। तो वो पहचान मैं आपको दे रहा हूं कि रटना नहीं है हर चीज को कि रट लिया बस, उसके पीछे का प्रोसेस जानो कि यहां ए और बी इसलिए आया क्योंकि वो रूट में था, अगर बाई चांस रूट में नहीं हुआ तो आप कंफ्यूज हो जाते हो पेपर में। इसी तरह से एक क्वेश्चन और देता हूं, क्योंकि कंफ्यूजन दूर करना मेरा काम है, कोई और नहीं आएगा दूर करने। ठीक है सर, चलो करो। पहले कितना लंबा चला जाता था ना प्रोसेस, अब फिर प्लीज थोड़ा फील करो, इसका होल स्क्वायर, इसका होल स्क्वायर, यानी कि यहाँ कितना होता है 2 टाइम्स ऑफ ए स्क्वायर, यानी कि 5 का 25 प्लस बी स्क्वायर, यानी कि 6 चौके 24, यानी कि 49 दूनी 98। यहाँ नीचे क्या आएगा, a square minus b square, 5 का 25 माइनस 24 यानी कि 1। तो आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो 98 होने वाला है। तो 98 will be your right answer. Sir 4 plus 3 कैसे आया? 2 का स्क्वायर 4 और रूट 3 का स्क्वायर 3, यही तो कंसेप्ट होता है, है ना। देखो ठीक है, तो 98 इसका आंसर होगा, क्योंकि आपको पता है कि ये 5 का 25 आता है, ये स्क्वायर टर्म में आती है। अब ये रूट में होता तो अच्छा लगता, जैसे कि यहाँ 7 और 3 लिख दिया डायरेक्टली, तो यही तो मात खा जाती है इंडिया। चीजें रट लेते हो बस, ए और बी आ गया। अब ए और बी क्या है ये तो देखो, ए और बी जहां ये लिखते हैं ना लोग, फॉर्मूला ट्रिक बना देते हैं, तो ट्रिक में ए और बी तब लिखा जाता है जब ये यहां रूट ए और रूट बी होता है, यानी कि एक्चुअल में वो स्क्वायर है। तो मैं आपको पर्सनल रिकमेंडेशन दूंगा कि आप स्क्वायर टर्म बोल के काम करें, रटे नहीं, क्योंकि फॉर्मूला लिखाना बहुत आसान है, लेकिन जो चीजें गलती कर सकते हो वो मैं यहां समझा रहा हूं। उम्मीद करता हूं कि चीजें समझ में आ रही होंगी आपको। गलती यहां कर लो, क्योंकि यही मौजूदा स्थिति में कर्म भूमि में गलती हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहां नहीं होनी चाहिए जहां इस गलती का बहुत बड़ा कीमत चुकाना पड़ सकता है। ठीक है सर, अब लास्ट चीज जिससे कि रैशनलाइजेशन खत्म हो जाएगा और आज उसी पर हम प्रश्न करेंगे, तैयार रहिएगा आप लोग। तो लास्ट चीज क्या आ सकती है कि बीच में माइनस आ गया तो देखो, तो फिर से वही वाली बात बन जाती है, लोग ऐसे फॉर्मूला बना देते हैं और फॉर्मेट है ना, ये गलती है नहीं, फॉर्मेट है, लेकिन वो एग्जामिनर इसका फायदा उठाता है, यार बच्चा रट के जा रहा है चल ले लेता हूं। तो ये माइनस आ गया तो परेशान नहीं होना, पहले फील करते हैं, इसका इससे होल स्क्वायर बनेगा, इसका इससे होल स्क्वायर बनेगा, नीचे वही ए माइनस बी आएगा। तो इसमें माइनस अगर बीच में आ गया तो क्या आता है, 4 times of under root a into under root b upon a minus b आएगा, क्योंकि रूट ए का स्क्वायर और रूट बी का स्क्वायर। कोई दिक्कत? बोले सर कोई दिक्कत नहीं है, ये हमें पता है और हमने कर लिया है ना। चलिए आइए, तो एग्जाम्पल देखिए, अगर ऐसा क्वेश्चन कोई दे देना तो आपसे तेज कोई नहीं है दुनिया में। जैसे √11 प्लस √5 √11 माइनस √5 माइनस √11 माइनस √5 √11 प्लस √5। अब कर दो, अब ये हो जाएगा क्योंकि ये तो सिंपल सी बात है ना।
तो देखिए प्रोसेस क्या है, तो ये कितना होता है होल स्क्वायर, ये भी होल स्क्वायर, बीच में माइनस, तो क्या बताया था 4 under root a under root b, तो यहाँ एक्चुअल में under root a under root b है, तो यहाँ हो जाएगा रूट 55, समझ आती है इसलिए, और नीचे ए माइनस बी यानी कि 6, यानी कि आंसर आ जाएगा root 55 by 3 by 2 by 3, 2 root 55 by 3। ठीक है, मजा आया, चीजें क्लियर हुई। एक क्वेश्चन और, जहां पर तकलीफ होगी, और इस बार अगर गलती कर दी तो फिर मैं नहीं बचा पाऊंगा भाई, ठीक है, गलती मत करना, मैं पहले ही बता रहा हूं, गलती नहीं चाहिए मेरे को, नहीं चाहिए तो मतलब नहीं चाहिए, चाहे कोई बहाना बना लो, जो भी आएगा निकाल के देना, ऐसे मत सोचना कि यार क्या आ गया आंसर, अच्छा ही नहीं आ सकता आंसर हमेशा, थोड़ा बहुत बड़ा भी आ सकता है, लेकिन आप तो कोशिश करो अपनी सही निकालने की। जो वो स्क्वायर स्क्वायर का चक्कर है ना, वो ध्यान रखना बस। चलो आंसर दो अब, क्या आ सकता है। तो सर ऐसी बात है, यहाँ बीच में माइनस आ गया और ये 7 है, तो यहाँ हम लेंगे 4 अंडर रूट ए लेते हैं, तो ये तो सर पहले से ही 7 है, तो केवल 7 ही लो, केवल 7, क्योंकि यहाँ जो संख्या होती है वही लिया जाता है एक्चुअल में, तो यही बात है। तो केवल 7 लोगे और यहाँ पर आप कहोगे सर रूट बी लेना है, यानी कि आपके सामने जो संख्या है वही लेनी है उठाकर, और नीचे क्या आ जाएगा 7, और आपके पास क्या है, ये आपके सामने क्या है, स्क्वायर की टर्म में आएगा, तो 7 का स्क्वायर 49 माइनस का 12, तो 7 चौके 28 दूनी 56 रूट 3 अपॉन 37। किसका आंसर आ रहा है बता दो।
और जिनका भी आंसर आ गया उनके लिए मेरी तरफ से तालियां, क्योंकि छोटी सी चीज थी, गलती करने के बहुत सारे चांस होते हैं, सुधारने का एक। होप सो कि आप चीजें समझ पा रहे हो कि है क्या, क्योंकि जब कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती है ना, वहां एग्जामिनर आपको दबोच लेता है और फिर रटी रटाई चीजें भूल जाते हो पेपर में आप। तो चीजें रटनी नहीं है, समझनी है भाई साहब कि यार वास्तव में ये क्वेश्चन आ जावे तो आंसर ये ऑप्शन में दिखेगा, लेकिन आप नहीं समझ पाओगे कि कैसे आया। लेकिन इसके पीछे का प्रोसेस ये है कि 4 यहां जब आप अंडर रूट ले रहे हो, यानी कि आपने वो संख्या एग्जैक्ट उठा के यहां पर गुणा की है, तो 7 आपको एग्जैक्ट उठा के पटकना है, 2 √3 आपको एग्जैक्ट उठा के पटकना है, और यहां a minus B लिख रहे हो, यानी कि इसका स्क्वायर और इसका भी स्क्वायर माइनस कर। एक बच्चा कह रहा है सर √7 होगा ना, √7 है यहां पर नहीं है ना, तो बस कैसे होगा 7? जो है वो लिखना है। एक्चुअल में रूट एक ही जगह यहां 7 है, तो यहां अगर लिखा जाता तो √49 लिखा जाता, लेकिन ये तो 7 है, तो 7 को 7 ही लिखो ना, आपको कोई रोक थोड़ी रहा है। ठीक है, मजा आया नहीं आया जल्दी से बताओ, कैसा लगा सेशन जल्दी से मुझे बता दो। अब आगे की चीजें हम आगे करने वाले हैं, बहुत सारी चीजें। आज टेस्ट होगा, शानदार होगा, जहां पर परिमेयकरण पर चर्चा करेंगे, बहुत कुछ सीखने को भी मिलने वाला है और उस टेस्ट से आपको बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है, जहां पर आपको इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आज। तो आप तैयार होकर आना आज के टेस्ट में, जहां पर परिमेयकरण, अपरिमेयकरण, परिमेय, अपरिमेय, ये सभी तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे कि ये क्वेश्चन है, आपको पता है कि डायरेक्ट ये कैसे करना है, इसका आंसर डायरेक्टली क्या हो जाएगा, बीच में प्लस आ रहा है तो 2 टाइम्स ऑफ 2 का स्क्वायर 4, √3 का स्क्वायर 3 बटे 4 में से 3 गया तो 1, यानी कि ये तो 14 हो गया। और इसका परिमेयकरण करोगे तो कितना हो जाएगा, √3 माइनस 1, तो यानी कि √3 माइनस 1 का होल स्क्वायर, ये कितना है, बटे आएगा 2। ऐसे वाले क्वेश्चन आएंगे आज, तो टाइम भी खूब सारा मिलेगा, लेकिन टेस्ट में काफी मजा आने वाला है। इसके साथ साथ आपके लिए सबसे अच्छी बात यह है कि मेगा टेस्ट जो होगा वो कल 3 बजे है, जो कि हर शनिवार होता है। तो भाई चीजें आपके लिए बहुत कुछ है यार, अभी मतलब बहुत कुछ पढ़ना बाकी है इसमें, और हम वो पढ़ेंगे भी, जो भी हमने कहा है उसी से रिलेटेड आपका टेस्ट आने वाला है। इस तरह के क्वेश्चन भी आएंगे इस पूरे टेस्ट में, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेने का है, बस पढ़ाई करते रहो। अब प्लानिंग सुन लीजिए भाई क्या है, ये तो शनिवार की प्लानिंग है। इस शनिवार आपके लिए क्या खास होने वाला है, सब लोग सामने देखो, ये आप सभी लोगों के लिए है। कल शनिवार है और कल आपका वीकली, ये Unacademy पर होने वाली है सारी क्लासेस, वीकली टेस्ट होता है इस क्लास का 3 बजे होगा। 5 बजे क्या होगा, 5 बजे उन सभी विद्यार्थियों के लिए जिनके अपकमिंग एग्जाम्स हैं, परसेंटेज के PYQ होने वाले हैं।
2019, 20, 21 के ये लेटेस्ट क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगा 5 बजे। बढ़िया होगा ये सेशन, PYQ session होगा, मजा आएगा इसमें, और हर बार टॉपिक अपन बदलते जाएंगे। 8 बजे क्या होगा, कैच the math 2.0 जो चलता है, और 10 बजे मैं ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाने वाला हूं, जहां पर जो चीजें आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है वो यहां पर डिस्कस होंगी, बस थ्योरी डिस्कस होगी ट्रिग्नोमेट्री की रात को 10 बजे। कल की प्लानिंग है। और आपके लिए मोटिवेशनल क्वेट क्या है, mistakes are proof that you are trying. अगर आप गलतियां कर रहे हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप गलत हो, उसका मतलब ये है कि आप कोशिश कर रहे हो, और कोशिश करने वाला जीवन में हमेशा सफल होता है। लक्ष्य की प्राप्ति के लिए अपना काम लगा कर रखिए, क्योंकि परेशानियां कभी खत्म नहीं होंगी आपके आसपास, परेशानियां और भी बढ़ती चली जाएंगी अगर आप ध्यान ना हटा दोगे पढ़ाई से भी। तो वो आपका काम है पढ़ाई करते रहना। 12:30 बजे क्रैक the math होता है, और आज 6:30 बजे टेस्ट होगा इस वाली क्लास का, और जो भी क्वेश्चंस होंगे कल वाली क्लास और आज वाली क्लास को मिलाकर मैं आज देने वाला हूं। ऑन टाइम आना भाई, बहुत सारे विद्यार्थी ऑन टाइम नहीं आते हैं, जिससे रैंक में दिक्कत आती है, और जो प्रेशर होता है ना यार वो टाइम का, वो उसको हैंडल करना सीख गए ना तो तुम्हारा पहली बार में सिलेक्शन हो जाएगा। बच्चे की सबसे बड़ी समस्या यही है आज के जमाने में कि पढ़ता इतना है ऑनलाइन, लेकिन टाइम मैनेजमेंट नहीं आ रहा उसको, पेपर में कैसे करना है। यार ये इसका इलाज है और ये वास्तव में बहुत इफेक्टिव है। और कल 3 बजे सैटरडे का मेगा टेस्ट होगा जो पूरा वीक का होने वाला है। तो 6:30 बजे मिलेंगे, 8 बजे मिलेंगे कैच the math में। एक पेपर डेली ntpc का कराया करूंगा, मैंने कल भी बोला था आपसे, रात को 8 बजे तैयार रहना। साहिल 10 कोड लगाकर आपको जुड़ना है Unacademy पर। वहीं पर जैसे कि स्पेशल क्लास एसएससी में होती है, एसएससी स्पेशल क्लास में जाना, मेरा नाम सर्च कर लेना, मेरी प्रोफाइल पर चले जाना, स्पेशल क्लास में चले जाना, और 8 PM वाली क्लास, 6:30 बजे वाली क्लास दोनों मिल जाएंगी। नीचे कमेंट बॉक्स में लिंक भी मिल जाएगी। साहिल 10 कोड लगाकर अनलॉक कर लेना। प्राइस हाइक होने वाली है मेरे Unacademy पर फाउंडेशन बैच आप ले सकते हो, जो कि Unacademy लर्निंग ऐप पर एसएससी एग्जाम में चलेगा। गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, 24 महीने 12 महीने का कोर्स लेकर यहाँ एंटर रेफरल कोड में साहिल 10 लगा देना, यहाँ लगेगा साहिल 10। अब जैसे ही साहिल 10 लगेगा अप्लाई कर देना, हो जाएगा काम, ठीक है। प्रोसीड टू पेपर जाकर रिडीम कर लेना पॉइंट्स को, ठीक है। तो साहिल 10 लगाकर किसी अन्य कैटेगरी में भी जुड़ते हो तो भी डिस्काउंट आपको मिलेगा। और ये कॉम्बैट अगर आप स्कॉलरशिप टेस्ट देते हो तो भी आप साहिल 10 कोड लगाकर दे सकते हो। ये टेलीग्राम है, यहाँ मेरे से आप कनेक्ट हो जाना, ओके। तो सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, बहुत सारा प्यार दीजिए, हाँ, और बड़े बढ़िया पढ़ाई करते रहो यार, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। लाइक करो, शेयर करो, फॉलो करो, खत्म बात। ठीक है भाई, बहुत अच्छी तरह से पढ़ते रहेंगे तो बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, और मैं आपको छोड़ने वाला नहीं हूँ, मैं पढ़ा कर ही दम लूंगा। अब तुम्हारी हिम्मत कितनी है ये देखना चाहता हूँ, और हिम्मत रखोगे ना तो लाइफ में कुछ मिलेगा, अगर वो नहीं रखोगे ना तो लाइफ में जो भी चीज़ है वो खो दोगे।
समझ रहे हो मेरी बात? तो लग जाओ बस। अगर आप आज रेगुलर हो ना, तो मैं आज आपको इस कोर्स के अंतिम क्षण तक देखना चाहता हूँ, क्योंकि मैं भी डटा रहूंगा और तुमसे भी यही उम्मीद करता हूँ कि आप भी डटे रहें। अगर ज़िंदगी में कुछ करना चाहते हो ना, तो इस समय का यूज़ कर लो बस, फिर आने वाला कल आपका होगा। जो नहीं करेंगे ना पछताएंगे, ये ध्यान रखना, ठीक है। और बढ़िया तरीके से पढ़ते रहिए, ठीक है। Take care, all the very best. मिलते हैं 12:30। और लाइक करिए, शेयर करिए, और thank you so much. Keep motivated yourself.